जहीं दोस्तों, एक तरफ है IPS, यानि कि Indian Police Service के Police Officers, दूसरी तरफ है Indian Army के Officers, दोनों में क्या अंतर है, किसके पास कितना पावर है, आज किस विडियो में इन दोनों को कंपेर करेंगे और हम आपको मताएंगे कि इन दोनों में Difference क्या है IPS Officer बनने के लिए UPSC crack करके IPS के लिए apply किया जाता है, और UPSC crack करके IPS joining rank होता है ASP, Assistant Superintendent of Police, एक IPS Officer को राजने तक और पबलिक, दोनों का ही ख्याल रखके duty करना होता है, और एक IPS Police Officer का काम है स्टेट की internal मामलों को सुल्जाना, स्टेट के अंदर crime को रोकना, नए विवस्था को बना इनकाम है, इसके इलावा भी VIP Security के लिए भी एक IPS Officer का इस्तबाल किया जाता है, IPS Officer का जो duty time है वो normal police जैसा ही होता है, लेकिन IPS Officers के छुट्टी बहुत कम होती है, Festival Seasons में एक IPS Officer का duty और ज़्यादा बढ़ जाता है, बात करते हैं IPS Officer के power के बारे में, एक IPS Officer की power एक state level पे बहुत ज़्यादा होता है, एक IPS Officer अपने state में बहुत ज़्यादा powerful होता है, CAPS, NSD, Intelligence Bureau, ROS, CBI, ये सभी को lead करता है एक IPS Officer, एक जिले के superintendent of police, एक IPS Officer ही होता है, जिनके अंडर में पूरी जला के police काम करती है, तो जिले में उनका सम्मान और उनके power बहुत ज़्यादा होता है, एक IPS Officer के base rank यानि कि ASP की भी अगर गाड़ी कहीं से निकलती है, तो उसके आगे तीन police van, उसके पीछे तीन police van और बीच में ASP की गाड़ी जाती है, IPS Officer को अच्छे quarter की facility, medical की facility, अपने personal car की facility दिया जाता है, लेकिन एक IPS Officer को अपने ट्यूपी के दोरान बहुत ज़दा tension और pressure भी handle करना हो उसी राज्य के Chief Minister के अंडर में आता है, और उसी राज्य के Chief Minister के Rolling Party के MLS, MPs अगर चाहे तो एक IPS Officer के उपर दवाब बना सकता है, देखें ये जनरली तो illegal है, IPS Officer की कुछ दाइरे होता है, वो उन दाइरे के अंदर में ही काम करता है, कुछ laws होती है, उन laws के अंदर में ही काम क देखें करता है, लेकिन एक राजने तक IPS Officer के उपर प्रेशर बना सकता है, और एक IPS Officer को बहुत जदा प्रेशर भी जहलना होता है, तो जिले में कहीं पर भी कुछ मडर हो रहा है, कुछ भी क्राइम हो रहा है, तो उपर चलते चलते दवाब SP के उपर ही आता है, जबाब IPS Officer में टेंशन बहुत जदा है, लेकिन फैसलिटीज भी उतना ही जदा है, पावर भी उतना ही जदा है, अब बात करते हैं हमारी देश के उन लेजंडरी देश भक्तों के बारे में, जो भारतिय सेना के नाम से जाने जाते हैं, इंडियन आर्मी, इंडियन आर्मी, नेशनल रैंक में कमिशन होता है, एक IPS Officer और लिफिनन की सैलरी लगबग सेम होते हैं, लेकिन इंडियन आर्मी में कुछ ऐसे फैसलिटीज हैं जो आपको ज़्यादा मिलते हैं, जैसे कि कैंटीन की फैसलिटी, आर्मी स्कूल की फैसलिटी, आर्मी हॉस्पिटल्स की फैसलिटी, ये दुश्मनों से लड़ में के लिए इंडियन आर्मी है, काउंटर टेरिजम, आपरेशन और युद्धकालिं परिस्ति में इंडियन आर्मी को फ्रेंट फोट में भेजा जाता है, इंडियन आर्मी इस देश का लास्ट लाइन ओफ डिफेंस है, इंडियन आर्मी अगर खतम हो गया तो फूरा देश खत्म हो जाएगा अब बात करते हैं कि इंडियन आर्मी ओफिसर का पावर की क्योंकि इंडियन आर्मी एक अलग ही तरीके का जौब है दोस्त ये एक अलग रुदबा है ये देश भक्तों का जौब है यहां पर जाने के बाद आप अपने काम को नहीं कोई प्रक नहीं पड़ता है लेकिन अपने बंदों के ऊपर कोई आच नहीं आना चाहिए इंडियन आर्मी हमेशा इंडियन आर्मी के सूल्जर्स के साथ में खड़े रहते हैं इंडियन आर्मी में एक अलग ही तरेके का अलग ही लेवल का ब्रदर हुड है यहाँ पर कोई कसम नहीं खाये जाती है एक दूसरे के साथ में रहने की लेकिन एक बंदा दूसरे बंदे के लिए गोली तक खाएगा, जान तक देगा इंडियन आर्मी में चैलेंजिस भी IPS ओफिसर से बहुत जादा होता है इंडियन आर्मी में कई सारे ड्यूटीज हाई उल्टिटूड पर होते हैं 17,000-18,000 फिट उचाई पर पर सांस लेना मुश्किल है, वहाँ पर भी इंडियन आर्मी त्यानाथ है सियाचीन, क्लेशियर, जमवन, कश्मीर जैसे जगव पर इंडियन आर्मी त्यानाथ है IPS से ज़्यादा ट्रेणिंग इसको दी जाती है IPS से ज़्यादा कठिन काम ये करते हैं, कठिन परिस्तियों में ड्यूटी करते हैं तो अगर एक स्केट में आर्मी ओफिसर के पावर के बारे में बात करें तो दोस्त ये पूरा देश इंडियन आर्मी का ही है वो है तो हम है ये पूरा देश उनका है और पूरे देश के लोग उनके साथ में खड़े है इसलिए उनको किसी भी तरह के पॉलिटिकल पावर की ज़वरत नहीं है क्योंकि भारत के जंता उसके साथ में खड़ा है सुपरिंटेंडड और पुलिस की पावर एक जिले में या फिर एक स्टेट में ही फ्यला हुआ है लेकिन भारतिय सेना के ऑफिसर्स की पावर इस पूरे देश में फ्यला हुआ है कोई भी पार्टी के राजने तक लीडर ये फिर नेता एक आर्मी ओफिसर के ऊपर किसी भी तरह का दबाव नहीं डाल सकता आशा करता हूँ आप IPS ओफिसर और आर्मी के बीच में क्या अंतर है ये समझ चुके होंगे इन दोना में कौन महतर है शायद आपको बताने के ज़रुरत नहीं है कौन इस देश के लिए लड़ता है शायद वो भी बताने के ज़रुरत नहीं है इन डिफेंस इलेटेट इसी तर के विडियोज आगे देखने के लिए एन डिफेंस युटूब चैनल को सब्स्टाइब करके बल नोटिकनिस आनको प्रेस करते हैं मिलते आप सब्सक्राइब वीडियो में तब तक के लिए जहिन जावारा से